Jaipur Asarva superfast तीन पच्चीस बारह नौ सौ इक्यासी प्लेटफॉर्म नंबर एक पे। उदयपुर के सिटी रेलवे स्टेशन पहुंच चुका हूं फिलहाल मैं, किस लिए थोड़ी देर में बताता हूं आप लोगों को। जयपुर असारवा सुपरफास्ट तीन पच्चीस बारह नौ सौ इक्यासी प्लेटफॉर्म नंबर एक पे। नाइट के दो बजकर इकतीस मिनट हो चुके हैं। देखो ये है सिटी रेलवे स्टेशन उदयपुर का एक्चुअली। अच्छा, इस वक्त मैं हूँ उदयपुर रेलवे स्टेशन और प्लेटफॉर्म नंबर एक पर हूँ। इस वक्त मैं जा रहा हूँ उदयपुर से अहमदाबाद। जो लोग उदयपुर से अहमदाबाद जाना चाहते हैं तो मैं बता दूँ, रात के साढ़े तीन बजे यहाँ से एक ट्रेन निकलती है। एक्चुअली ट्रेन आती है पीछे से, जयपुर से आती है, जयपुर असारवा सुपरफास्ट बारह नौ सौ इक्यासी, लगभग साढ़े तीन बजे नाइट के यहाँ आप पहुँचेगी और लगभग साढ़े आठ बजे मॉर्निंग में, पाँच घंटे की जर्नी के बाद मॉर्निंग में साढ़े आठ बजे असारवा रेलवे स्टेशन जो कि अहमदाबाद में है वहाँ उतार देगी। पाँच घंटे की जर्नी है। ये ट्रेन डेली चलती है एक्चुअली। और जो लोग जाना चाहते हैं उदयपुर से अहमदाबाद तो बड़ी इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है उनके लिए, ये बड़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है। तो फिलहाल अभी से चैनल को करते हैं सब्सक्राइब और वीडियो को करते हैं लाइक, क्योंकि इस टाइप की और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको मिलने वाली है मेरे इस व्लॉग में। अच्छा, जो लोग जयपुर से भी अहमदाबाद जाना चाहते हैं वाया उदयपुर, तो मैं बता दूं एक्चुअली नाइट में जयपुर से आठ बजकर पैंतालीस मिनट पर ये ट्रेन चलती है। अजमेर, भीलवाड़ा, मावली होते हुए उदयपुर आएगी, फिर उदयपुर से डूंगरपुर होते हुए ये सीधा अहमदाबाद पहुंच जाएगी। जो लोग अजमेर से अहमदाबाद जाना चाहते हैं या जयपुर से जाना चाहते हैं तो असारवा सुपरफास्ट जो ट्रेन है बारह नौ सौ इक्यासी, उसमें बैठकर अहमदाबाद इजीली जा सकते हैं। एक्चुअली उदयपुर से तीन चार ट्रेनें और चलती हैं अहमदाबाद के लिए। एक तो वीरभूमि एक्सप्रेस है जो मॉर्निंग में पाँच बजे चलती है, फिर चित्तौड़गढ़ कोई एक्सप्रेस करके है वो भी मॉर्निंग आफ्टरनून में चलती है। तो दो तीन ट्रेनें और हैं जो उदयपुर से एक्चुअली अहमदाबाद जाती है। एक असारवा इंटरसिटी एक्सप्रेस है जो इवनिंग के टाइम में चलती है उदयपुर से डायरेक्ट अहमदाबाद के असारवा रेलवे स्टेशन तक। तो जर्नी बड़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि उदयपुर से अहमदाबाद और अहमदाबाद में कुछ घंटे स्टे करेंगे, वहाँ पर थोड़ा सा एक्सप्लोर करेंगे अहमदाबाद को भी, फिर अहमदाबाद से ट्रेन पकड़ेंगे, जाएंगे Goa. और Goa में दो तीन दिन स्टे करने वाला हूँ और वहाँ पर Goa को फुल एक्सप्लोर करने वाला हूँ। तो अभी से चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को कर देना लाइक। अगर आप लोग प्लान कर रहे हो अप्रैल मंथ में, मई मंथ में या फिर जून मंथ में Goa जाने, वहाँ का जो क्लाइमेट है वो कैसा है, Goa में कहाँ कहाँ आप घूम सकते हो, सब चीज़ें एक्सप्लोर करने वाले हैं। एक्चुअली सिग्नल लग चुका है, एस थ्री में स्लीपर है। लो जी, फाइनली ट्रेन आ गई है, बीस मिनट लेट है एक्चुअली। लगभग ढाई सौ किलोमीटर की जर्नी है उदयपुर से अहमदाबाद असारवा की, और स्लीपर का जो चार्ज है ना वो लगभग दो सौ पैंतीस रुपये है। चार बज चुके हैं, चार बज के पाँच मिनट, तीन पैंतीस पे आनी थी जो लगभग चार बजे के आसपास आई है।
सवा सात बजे हिम्मतनगर पहुँचे हैं। ये लगभग पंद्रह मिनट ट्रेन लेट। एकदम सही टाइमिंग पे पहुँचे हैं असारवा। भाई अहमदाबाद आने के बाद पता लग रहा है कि काफ़ी ऊंची ऊंची बिल्डिंगें हैं, ये रोड एकदम चकाचक है, साफ रोड है, हरियाली है। फिलहाल असारवा रेलवे स्टेशन से उतरने के बाद मैंने ऑटो पकड़ा और फिर अब जा रहा हूँ रिवर फ्रंट अटल ब्रिज देखने के लिए, साबरमती रिवर फ्रंट देखने के लिए और साथ में अटल ब्रिज देखने के लिए। जो लोग उदयपुर से, जयपुर से Goa जाना चाहते हैं वाया अहमदाबाद होकर, क्योंकि अहमदाबाद से साढ़े तीन बजे की ट्रेन है जो अगले दिन मॉर्निंग में साढ़े आठ बजे के आसपास Goa मडगांव में उतार देगी। तो अभी पाँच छः घंटे हैं, यूज़ कर लेते हैं और फिलहाल अब निकलते हैं अटल ब्रिज देखने के लिए और साबरमती रिवर फ्रंट देखने के लिए। अगर चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। और अटल ब्रिज वाला ब्लॉग और साबरमती रिवर फ्रंट वाला ब्लॉग नेक्स्ट ब्लॉग में आपको दिखाई देगा, क्योंकि ब्लॉग ऑलरेडी काफ़ी लंबा हो चुका है। बाय।